Hello friends, very good morning. आज हम <clears throat> बी एफ एम का टॉपिक लेके आए हैं, retail banking module B. Friends, कई लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि उसमें प्रॉपर वीडियो में जो है क्वेश्चंस दिख नहीं रहे हैं, ये प्रॉब्लम है। तो हमने कोशिश किया उसको फोकस करने के लिए, और एक और इस चीज़ का हमने सॉल्यूशन निकाला है कि आप जैसे अगर हमारे कोई इस नंबर पे zero eight two seven nine four seven zero seven zero two पे या फिर हमें मेल ड्रॉप करते हैं, तो हम आपको क्या करेंगे कि पूरे पीडीएफ नोट्स वगैरह जो हम वीडियो में डिस्कस करते हैं तो वो आपको मेल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सअप या टेलीग्राम के थ्रू दे सकते हैं। तो आप या आपका कोई फ्रेंड लेना चाहे तो इस वीडियो को आगे शेयर कर दें ताकि उसके पास ये नंबर चला जाए, ठीक है। फ्रेंड्स, हमने इस चैप्टर के सौ क्वेश्चंस पहले ही कर चुके हैं, चैप्टर नहीं सॉरी इस मॉड्यूल के। तो अभी हम आगे जो है 102 क्वेश्चन नंबर से स्टार्ट करेंगे। जिनको स्क्रीन पे प्रॉपर नहीं दिख रहा है तो फ्रेंड्स सिर्फ इस वीडियो को दो तीन बार सुनेंगे तो आपको क्वेश्चन सारे याद हो जाएंगे और यही क्वेश्चन आपको बार बार देखने के लिए एग्जाम में मिलेंगे, क्योंकि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये दस साल के पुराने क्वेश्चन पेपर में से हमने चुने हैं। फंडिंग रिस्क है, time risk, call risk are the type of, किस तरह के रिस्क होता है ये? लिक्विडिटी रिस्क के टाइप हैं तीनों, ठीक है। When a bank is unable to undertake profitable business opportunity when it arises, dash risk occurs. तो ये क्या होता है? कॉल रिस्क हो जाता है, ठीक है। Which of the following methods to measure market risk is based on downside potential? तो ये होता है V A R. V A R के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे फ्रेंड्स। वी ए आर के ऊपर न्यूमेरिकल्स भी हम लोग कर चुके हैं, जिनको नहीं हुए हैं अभी तक न्यूमेरिकल्स वगैरह, तो हमारी अगर आप हमारे चैनल पे जाएंगे तो सिर्फ न्यूमेरिकल्स लिख के है एक वीडियो, तो वो देख लीजिए, उससे आपको प्रिपेयर हो जाएगा। बी एफ एम में आप में सिर्फ दो चीज़ पे फोकस रखना है, एक तो आपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर लीजिए और एक सिर्फ न्यूमेरिकल्स कर लीजिए, फिफ्टी मार्क्स डेड श्योर है आपके आ जाएंगे, आपने कोई गोल्ड मेडल नहीं लेना है। In the event of default, market risk, potential changes in the credit quality of the borrower, a fraction of the obligation is paid, this is called as, तो उसको बोलते हैं रिकवरी। देखो फ्रेंड्स, क्या होता है कि कोई अगर अकाउंट ओका में चला जाता है, ओ टी एस सेटलमेंट में आता है, या फिर कई बार बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, तो हम क्या करते हैं उससे थोड़ा पार्ट जो देता है वो वापस, तो उसको क्या बोल देते हैं, रिकवरी बोल देते हैं, एन पी ए रिकवरी, ठीक है। Worsening in credit quality of a borrower creates, क्या चीज़ क्रिएट कर देता है ये? क्रेडिट स्प्रेड और डाउनग्रेड। देखो क्या होगा कि अगर मान लो किसी का लोन ख़राब हो जाता है, वो उसको टाइमली रीपे नहीं करता है, तो क्या होगा उससे, उसकी सिबिल ख़राब हो जाएगी। तो क्या होगा, उसकी क्रेडिट क्वालिटी क्या होगी बॉरोवर की, डिक्रीज होगी, और क्या हो गया, क्रेडिट स्प्रेड हो गया है, ठीक है, हमारे लिए और परेशानी खड़ी हो गई है, ठीक है। The portfolio when diversified fully which reduces portfolio risk gets सिस्टमिक या फिर कौन सा आपको इंट्रिंसिक रिस्क हो जाता है, ठीक है। आपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर दिया, लेकिन तब भी आपके पास में कौन से रिस्क बाकी हैं, सिस्टमेटिक और इंट्रिंसिक रिस्क अभी भी बाकी हैं। Turning of performing assets into NPA that is non receipt of expected cash flow arises, तो ये क्या कर देते हैं, टाइम रिस्क कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अनएंटिसिपेटेड विड्रॉल या फिर non renewal of deposit in wholesale और retail segment is called funding risk. मतलब क्या हो रहा है कि आप, आ, मतलब एकदम से जो है बहुत सारे लोगों ने अगर डिपॉजिट हटा दिया है या फिर आ, आपका कोई रिन्यू नहीं कर रहा है, तो उससे क्या रिस्क हो जाएगा, आपका फंडिंग रिस्क हो जाएगा। Interest rate risk refers to potential adverse impact on N I I, N I M, M V E, इन तीनों पे अफेक्ट करेगा, ठीक है। Unexpected changes in the level of market risk rates due to, ये सारे ही कारण हैं। डिफरेंट प्रिंसिपल अमाउंट्स हो सकता है, उनके बीच में मिसमैच हो जाएगा, या फिर डिफरेंट मैच्योरिटी डेट्स हो जाएंगी, या फिर रीप्राइसिंग डेट्स हो जाएंगी। रीप्राइसिंग डेट्स ऐसी होती है कि आप लोन जो है उस हिसाब से ही देते हैं जिस हिसाब से आपके पास डिपॉजिट होता है, लेकिन अगर बीच में आपका डिपॉजिट कोई ले जा लेता है तो उससे फिर आपको लेंडिंग से जो आने वाला पैसा है उसमें दिक्कत हो जाती है, है ना, वो दोनों मिसमैच हो जाएंगे। Changing of interest rate of different assets, liabilities and balance sheet items in different magnitude is termed as, क्या बोलते हैं उसको, बेसिस रिस्क बोल देते हैं। When variation in market interest rate causes the net interest income to contract, the basis risk would move the dash against the banks. Basis risk हो गया है तो वो क्या है, बैंक्स के अगेंस्ट में है। Funding of long term assets by short term liabilities create, क्या क्रिएट करता है, लिक्विडिटी रिस्क कर देता है। When banks have more earning assets than paying liabilities, तो ये interest risk arises, interest risk हो जाएगा। When assets are sold before their stated maturities, dash risk occurs, तो ये कौन सा रिस्क हो जाता है, प्राइस रिस्क और मार्केट रिस्क हो जाता है। Which of the following is not included in tier two capital, तो ये डिस्क्लोज रिजर्व और इक्विटी ये दोनों जो है <clears throat> tier two capital में नहीं आते हैं। सिस्टमेटिक रिस्क, सिस्टमेटिक रिस्क कब होता है, जब क्या हो जाए, पोर्ट, आपका पोर्टफोलियो लेवल पे होता है। इसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, सिस्टमेटिक रिस्क होता क्या है, कैसे होता है, सब चीज़ें, ठीक है। अभी यहाँ पे ज़्यादा डिस्कस करना उससे टाइम वेस्ट होगा। The risk of settlement that arises due to time zone differences, हमेशा ध्यान रखना जब भी टाइम जोन का बात करेगा ना या फिर टाइम डिफरेंसेस की बात करेगा तो वहाँ कौन सा रिस्क होगा, हर्स्ट रिस्क होगा, ठीक है। इसकी मैंने आपको स्टोरी पहले ही बता दी थी कैसे से टाइम जोन डिफरेंस की वजह से पेमेंट सेटलमेंट नहीं हुआ था और बैंक डूब गए थे। डीरेगुलेशन स्टार्टेड इन इंडिया, कब से डीरेगुलेशन स्टार्ट हुआ था, नाइन्टीज़ में हुआ था। Bank assets are grouped under five categories according to the credit risk they have, ठीक है। According to nineteen eighty eight Basel Accord, banks were required hold capital equal to, कितना कैपिटल होल्ड करने के लिए बोला गया था, आठ परसेंट।
एट परसेंट। लेकिन बैंक इंडिया में बैंक्स क्या कर रहे हैं, एक परसेंट एक्स्ट्रा होल्ड कर रहे हैं ताकि जो है कोई लिक्विडिटी की प्रॉब्लम ना आए, है ना। Bank debts are categorised at dash risk, तो ये होते हैं ट्वेंटी परसेंट रिस्क पे, ठीक है। Tier one is also known as core capital. For retail exposures dash I R B approach is prescribed, तो ये होती है फाउंडेशन और एडवांस दोनों तरह की अप्रोच होती है। How capital charge is calculated under basic indicator approach for operation risk, तो ये होता है पंद्रह percent of average gross income over three years. Credit spread risk occurs at, कहाँ पे होता है ये? ट्रांजेक्शन लेवल पे होता है। क्रेडिट स्प्रेड रिस्क कहाँ होता है? ट्रांजेक्शन लेवल पे होता है। कुछ देखो फ्रेंड्स, कुछ रिस्क होंगे वो पोर्टफोलियो पे होंगे, कुछ रिस्क आपके जो हैं ट्रांजेक्शन पे होंगे, मतलब आप ट्रांजेक्शन करेंगे तभी रिस्क होगा, ठीक है। पोर्टफोलियो रिस्क ऐसा होता है जैसे मान लो आपने अपना शेयर मार्केट का पोर्टफोलियो, उसमें बहुत सारे शेयर्स रखे हुए हैं, लेकिन वो सारे ही IT के रख लिए और IT में क्या होगा, रिसेशन आ गया, तो एकदम से आपका पोर्टफोलियो डैमेज हो गया, ठीक है। Banks of which countries were permitted an extended period to be in conformation to 1988 Basel Accord, which were enforced by a law by G10 countries in 1992. तो ये क्या है? जापान। जापान में जो है एक साल और एक्सटेंशन मांगा गया था, ठीक है। What are the parameters on which assets of a bank are classified, तो ये होते हैं काउंटर पार्टी, कोलेट्रल और मैच्योरिटी। देखो फ्रेंड्स, जो जिन लोन्स में कोलेट्रल नहीं होगा तो वो क्या कहलाएँगे, अनसिक्योर्ड लोन्स कहलाते हैं, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा रिस्की होते हैं, जैसे पर्सनल लोन वगैरह, उन पे इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा होता है। मैच्योरिटी मतलब वो कब मैच्योर होंगे, है ना। मान लीजिए सारे लोन आपके कल ही मैच्योर हो गए तो आपको क्या हुआ फिर, और आपने और लोन दिए नहीं है तो क्या होगा, आपको एकदम से लिक्विडिटी मिसमैच हो जाएगा। Failure of the whole banking system is known है, सारी बैंकिंग सिस्टम ही ख़राब हो गई है तो क्या होगा, सिस्टमिक रिस्क हो जाएगा, ठीक है। एक बैंक के डूबने से सारे बैंकों को असर आ गया तो वो क्या कहलाएगा, सिस्टमिक रिस्क कहलाएगा। Counter party risk is viewed as a dash risk rather than credit risk, तो counter party risk mainly financial risk होता है, ना कि क्रेडिट रिस्क होता है, ठीक है। क्रेडिट रिस्क कब होता है, जब कोई बोरोवर ना पे करे, बोरोवर जब नहीं पे करेगा तो क्रेडिट रिस्क होगा। Rating migration is a method of, क्या होता है, असेट स्टैंडर्ड ऑफ रेटिंग, ठीक है। रेटिंग माइग्रेशन क्या बताता है, असेट स्टैंडर्ड ऑफ रेटिंग को बताता है। Dash model of evaluating credit risk focuses on estimating the volatility in the value of assets, तो ये होता है क्रेडिट मैट्रिक्स। ये जो ये टर्म्स हैं, Altman Z score, credit risk plus plus, credit matrix वगैरह, इन सबको आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा क्योंकि इसके ऊपर भी कई बार बहुत क्वेश्चंस आते हैं।
Which of the following statements is या are not true. देखो अब क्वेश्चन आ गया not true के बारे में, तो ये आप सारे स्टेटमेंट पढ़ेंगे। तो इसमें जो टू है, T R S captures only market risk की एक स्टेटमेंट गलत है। Rewards of proper management of operation risk are क्या होते हैं, ये सारे हैं। लेसर रिस्क कैपिटल, मतलब अगर मान लो आप प्रॉपर मैनेज कर लेंगे तो फिर क्या होगा, आपको कैपिटल की ज़रूरत कम पड़ेगी, ठीक है। जैसे मान लो आप अपने खर्चे कम कर लो तो क्या होगा, आपको पैसा कम कमाना पड़ेगा। कॉस्ट रिडक्शन इन ऑपरेशंस, मान लो आपने ऑपरेशनल कॉस्ट कम कर ली है, जहाँ पाँच कंप्यूटर की ज़रूरत थी आप चार से ही काम चला रहे हैं, तो आपका ऑपरेशंस में रिडक्शन हो गया। कंपिटिटिव एज, आपका कंपटीशन जो है पहले पाँच लोगों से था, आप चार से हो गए, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट की कॉस्ट भी बढ़ा सकते हैं, तो आपको क्या होगा, रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है। Communication risk is a type of, किस तरह का रिस्क है ये, ऑपरेशनल रिस्क है। मतलब आपको कोई प्रॉब्लम आ गई है और आप बात नहीं कर पा रहे हैं, जैसे मान लो कस्टमर है, कस्टमर बोरोवर है और वो रीपे नहीं कर रहा है और आप उसको इंटीमेशन भी नहीं दे पा रहे हैं, तो वो किस तरह का रिस्क हो जाएगा, ऑपरेशनल रिस्क के अंडर आ जाएगा। Back testing is done to, back testing इसलिए करते हैं ताकि compare model results and actual performance. मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट बना दिया है, वो आप छोटे लेवल पे जब तक उसमें मार्केट में आप उसको लॉन्च करके नहीं चेक करेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा। यही काम क्या करता है, बैक टेस्टिंग से करते हैं, ठीक है। Which of the following is not included in risk pricing, तो ऐसा क्या है, प्रॉफिट प्रोबेबिलिटीज़ जो हैं रिस्क प्राइसिंग में नहीं आएंगे। Credit risk can't be mitigated by, credit risk किस चीज़ से नहीं हटा सकते आप, एंटरिंग इनटू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स, इससे जो है नहीं हटा सकते आप। Which of the following statements is correct, तो ये है higher the risk in a business higher would be the capital requirement, मतलब बहुत ज़्यादा अगर रिस्क है बिजनेस में तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। Interest rate risk can be reduced by derivatives of interest rate swaps, इनकी मदद से जो है क्या होगा, इंटरेस्ट रेट रिस्क को कम किया जाएगा। Central bank governors of G ten countries participate in the Basel committee on banking supervision. Total number of members कितने हैं, तेरह। Methods of assessment of market risk are कौन से होते हैं, ये दोनों basis point value B P V जिसे बोलते हैं और ड्यूरेशन मेथड, ये दोनों क्या हैं, मार्केट रिस्क को असेस करने के काम आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, counter party risk is a type of credit risk. Counter party किस तरह का रिस्क होता है, तो ये क्रेडिट रिस्क में आता है। Credit default swaps captures only dash risk, तो ये counter party sorry credit default swaps जो है क्या करता है, क्रेडिट रिस्क को कम करने में मदद करता है। Under Basel two capital requirement under the accord is the minimum capital that is required to be maintained. मतलब बेसल टू में कैपिटल रिक्वायरमेंट अकॉर्ड क्या बताता है हमें कि कितना कैपिटल की जरूरत पड़ेगी। Dash model is based on actual calculation of expected default rates and unexpected losses from defaults. तो ये है क्रेडिट रिस्क डबल प्लस। देखो मैंने पहले ही बोल दिया आपको, ये दोनों तीनों जो चीज़ें हैं इनको एक बार आप गूगल पे करके ना उसका आर्टिकल्स वगैरह लेके और प्रॉपर इसको पढ़ लेना, ठीक है। वैसे हमारी वीडियोस भी आपको इस पर मिल जाएंगी। Credit risk control and monitoring is directed by, क्रेडिट रिस्क कंट्रोल और मॉनिटरिंग कैसे डायरेक्ट करते हैं आप ट्रांजेक्शन लेवल पे और पोर्टफोलियो लेवल पे। मैंने पहले ही बताया आपको, जब भी कोई ट्रांजेक्शन होगी तो उसमें क्रेडिट रिस्क होगा और पोर्टफोलियो पे भी क्रेडिट रिस्क का साया मंडराता रहता है। A transaction where financial securities are issued against the cash flow generated from a pool of assets is known as, उसको क्या बोल देते हैं? सिक्योरिटाइजेशन बोल देते हैं। कब? जब बहुत सारी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स हैं वो क्या होती है, कैश फ्लो जनरेट करती है। देखो फ्रेंड्स क्या होता है कि कोई लोन लेता है, ठीक है, मान लो हाउस लोन लिया और, अ, बाई चांस उसकी नौकरी चली गई या कुछ हो गया, तो वो उस लोन को नहीं रीपे, रीपे कर पा रहा है, तो फिर उससे क्या होगा, हम ए आर सी होती है, A R C asset reconstruction company, तो उसको हम उसका हाउस लोन बेच देंगे, फिर वो क्या करेगा आगे फर्दर उसको सेल करके और उससे जो है जो भी पैसा आएगा वो कस्टमर को दे देगा अगर एक्स्ट्रा होगा, और जो बैंक का होगा बैंक का लोन दे देगा, ठीक है। तो उसमें ये ए आर सी जो है क्या करती है, सिक्योरिटाइजेशन करती है, उससे एसेट जनरेट, एसेट से पैसा जनरेट करने की कोशिश करती है। Which of the following statement is या आर ट्रू और regarding C D. Credit derivatives क्या होते हैं? Credit derivatives are generally O T C instruments होते हैं, या फिर बायलेटरल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, या फिर off balance sheet financial instruments होते हैं, ठीक है। Risk is managed at unit level, तो ये क्या होता है, इन सारे तरीकों से जो है रिस्क मैनेज नहीं कर सकते यूनिट लेवल पे, ठीक है। Forex risk can be reduced by या तो एंटरिंग इनटू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स में या फिर derivatives of interest rate swaps में, इनकी मदद से आप फॉरेक्स रिस्क को कम कर सकते हैं, ठीक है। फॉरेक्स रिस्क बेसिकली क्या होगा, आपने मान लीजिए डॉलर बहुत सारे खरीद लिए और डॉलर की वैल्यू कम हो गई है, तो फिर आपको फॉरेक्स रिस्क हो जाएगा। Risk mitigation results in, risk mitigation क्या काम में आता है आपका, reduction of downside potential, reduction in profit potential, इन दोनों ही काम में आपका रिस्क मिटिगेशन आता है, ठीक है। फ्रेंड्स इसका पीडीएफ भी आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे ले सकते हैं। जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट इंप्लाइज क्या होता है, risk zero variation in cash flow from investment, तो ये क्या कहलाता है, जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट कहलाता है। Standardise approach allows banks to measure credit risk in a standardise manner based on external credit assessment, ठीक है। Which capital is called second supplementary capital, तो ये टायर टू जो है सप्लीमेंट्री कैपिटल कहलाएगा। और टायर वन कौन सा कैपिटल होता है, ये होता है कोर कैपिटल। इसको थोड़ा सा आप डिटेल में पढ़ लेना तो वो आपको समझ में आ जाएगा। Pillar three market discipline does not consist of, देखो अब डज not वाला आ गया तो इसमें क्या है, review market ups and downs, ये जो है काम मार्केट डिसिप्लिन में नहीं आएगा। From the operational risk management, Point of view banking business lines have been grouped in how many तो ये आठ तरह से, ठीक है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। Each of the following documents does not contain zero risk तो यह इन्वेस्टमेंट इन शेयर शेयर्स में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा रिस्क है। बॉन्ड्स डिबेंचर्स में आपको फिक्स होता है कि इतना परसेंट इतना आपको रिटर्न मिलना ही मिलना है। टर्म डिपॉजिट जो एफडीआर वगैरह करते हैं आप, वो सब टर्म डिपॉजिट करते हैं, उसमें भी फिक्स होता है। गवर्नमेंट बॉन्ड्स तो वैसे ही सिक्योर हैं। गवर्नमेंट बॉन्ड्स जैसे ट्रेजरी बिल्स वगैरह वो सब सारे सिक्योर्ड होते हैं, ठीक है। तो सिर्फ ये वाला जो एक ऑप्शन था वो सिक्योर नहीं है। Which of the following statement is correct तो higher the risk higher would be the risk premium. देखो अगर मान लो आप रिस्क लेंगे, जैसे शेयर्स में पैसा लगाते हैं, आप रिस्क ले रहे हैं ना, तो हो सकता है वो रातों रात डबल भी हो सकते हैं। Redeemable cumulative preference shares comes under, किसके अंडर आते हैं? टायर थ्री कैपिटल के अंडर आते हैं, रिडीमेबल क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है। Risk of reduction in mark to market value of equities is market risk. Which of the following risk is not included in capital requirement under Basel two? तो ये है कौन कौन सी रिस्क की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो लिक्विडिटी रिस्क, इंटरेस्ट रिस्क और बैंकिंग बुक और स्ट्रेटजिक एंड बिजनेस रिस्क, इन सब की जो है बेसल टू में नहीं इंक्लूड किया गया है, ठीक है। Capital requirement, capital requirement basically क्या है कि आपके पास क्या करा गया है, उन्होंने क्या बोला कि आठ परसेंट कैपिटल रखना है रखना है, लेकिन इंडियन बैंक्स क्या करें, नाइन परसेंट रख रहे हैं, one percent extra, so that जो है अगर कोई डिफ़ॉल्ट या कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसमें प्रॉब्लम हो तो वो उसको फेस कर सकें। और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये सारे टेन ईयर्स के पुराने सॉल्व पेपर थे। काइंडली इन क्वेश्चंस को बार बार देखें ताकि आपका बहुत अच्छा मार्क्स आए पेपर में। Thank you, have a nice day, bye.